Good morning friends, consumer electronics की ऑनलाइन लेक्चर सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज हम कंज्यूमर Electronics की जो diploma in Electronics student के 5th semester के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो सब्जेक्ट कंज्यूमर Electronics है उसकी यूनिट थ्री शुरू कर रहे हैं, Television. बेसिकली यूनिट थ्री को तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है, बेसिक्स ऑफ Television और कलर Television. और बेसिक्स ऑफ Television के दो पार्ट हैं, इस प्रकार से इसके तीन पार्ट हो गए। तो पहला पार्ट बेसिक्स ऑफ Television, दूसरा कलर Television. पहले पार्ट के भी दो पार्ट हैं, ए पार्ट है introduction to Television communication, second part है principle of scanning and formation of composite video signal. तो सबसे पहले हम फर्स्ट के A part introduction to Television communication से शुरू करते हैं। आज हम स्टार्टिंग में कुछ मेन पॉइंट्स की बात करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो Television communication के हैं। बेसिकली Television communication कोई नया टॉपिक नहीं है, हम टीवी के बारे में तो सभी बचपन से ही देखते आए हैं, लेकिन आज हम उसकी अंदर की इंजीनियरिंग के बारे में शुरुआत करेंगे। तो टीवी देखना जितना आसान है, टीवी इंजीनियरिंग समझना उतना ही मुश्किल है, लेकिन हम उसको बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से इसको पढ़ेंगे तो आसान लगेगा। तो बेसिकली Television इंजीनियरिंग को पढ़ने से पहले हम ये बता दें कि जब 1927 में यूके के जेल बेयर्ड और जेल बेयर्ड और यूएसए के सीएफ जेंकिंस ने टीवी का पहला डेमोन्स्ट्रेशन दिया था, तो हमें कह सकते हैं कि उस समय शायद उन्होंने कल्पना भी नहीं की होगी कि उनके द्वारा सुझाई गई यह तकनीक एक दिन अपने चरण पर पहुँच जाएगी। और बेसिकली आज जो हमारे रूप में है वो बहुत ही मेहनत के बाद ये एक रूप प्रस्तुत हो पाया है। तो बेसिक से हम आज शुरुआत करेंगे कि उसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु क्या हैं Television communication के। तो पहला पॉइंट है जो हमारे पास पिक्चर और ऑडियो दो चीज़ें ट्रांसमिट होती हैं। बेसिकली Television में दो चीज़ें हमारे पास, एक बेसिक वीडियो दिखाई दे रही है, मूविंग पिक्चर से एक तरह से, उसमें ऑडियो भी है। तो पिक्चर और ऑडियो को ट्रांसमिट किया जाना है और रिसीव किया जाना है, ये इसमें होना है, ठीक है। तो बेसिकली पिक्चर क्या है, एक तरह से उसको एलिमेंट बाय एलिमेंट देखेंगे तो उसके पिक्चर के एलिमेंट को पिक्सल कहते हैं। पिक्सल से बना होता है, P I X E L, pixel से बना होता है पिक्चर। तो किसी पिक्चर को पिक्सल्स में डिवाइड किया जाता है, फिर उसको ट्रांसमिट किया जाना है ऑडियो के साथ, और फाइनली उन पिक्सल्स को मिलाकर एक हमारी पिक्चर बनेगी रिसीवर पर और ऑडियो हमें वापस सुनाई देगी। तो <clears throat> हमारे पास कुछ कम्युनिकेशन के बेसिक फंडामेंटल्स हमें पता है कि किस किस टाइप के मॉड्यूलेशन होते हैं, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन।
एम्पलीट्यूड में भी double side, single side band, double side band और वेस्टिजियल साइड बैंड। तो हमारे पास इन सब बेसिक पॉइंट्स के साथ हम शुरुआत करते हैं और कुछ महत्वपूर्ण बिंदु पर हम बात करेंगे। उसके बाद डिटेल में हम टीवी के ट्रांसमीटर और रिसीवर के ब्लॉक डायग्राम ब्लॉक डायग्राम के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। पहला पॉइंट है, पूरी पिक्चर को आपको जो पूरी पिक्चर है वो भले ही एक दिखाई पड़ती हो, पर तकनीकी रूप से यह पिक्चर छोटे छोटे picture elements that is pixels में बटी हुई होती है। एक एक पिक्सल की ब्राइटनेस की मतलब चमक की इंफॉर्मेशन की स्कैनिंग होती है तथा इस प्रकार पूरा सीन एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल की शेप ले लेता है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा ये डरने की आवश्यकता है कि स्कैनिंग क्या होती है और हमारी बेसिकली इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, उसकी शेप कैसे ले रहा है, वो हम पॉइंट बाय पॉइंट आगे के चैप्टर्स में, आगे के जो हमारे लेक्चर्स हैं उसमें बताएँगे। लेकिन अभी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु के रूप में हम इसको ब्रीफली बता रहे हैं। डिटेल में अभी एक साथ बताना संभव नहीं है। हम जब धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएँगे लेक्चर्स में तो उनकी डिटेल भी मिलती चली जाएगी। तो बेसिकली पूरी पिक्चर को हमने क्या किया है, हमें दिखाई दे रही है एक, लेकिन वो छोटे छोटे पिक्चर एलिमेंट से मिलकर बनी होती है और उसमें एक एक पिक्चर की एक एक पिक्सल की जो एलिमेंट है, पिक्चर की एलिमेंट मतलब पिक्सल की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन की स्कैनिंग होती है और उसका पूरा सीन एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल की शेप ले लेता है। दूसरा पॉइंट है, स्कैनिंग क्या है। तो ब्रीफ में बात करें तो स्कैनिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे पूरी पिक्चर की brightness information pixel by pixel एक इलेक्ट्रॉन बीम की सहायता से इलेक्ट्रिकल रूप में कन्वर्ट की जाती है। मतलब हमें एक तो स्कैनिंग टर्म समझ में आ रहा है कि स्कैनिंग टर्म कोई होता है, दूसरा स्कैनिंग बेसिकली है क्या, वो मैं ब्रीफ में बात करें तो एक तरह से रीडिंग है। जैसे हम <clears throat> किसी पुस्तक के पृष्ठ को पढ़ते हैं तो ऊपर बाएँ से लेकर दाएँ तक पढ़ते चले जाते हैं, फिर नेक्स्ट लाइन में आते हैं, ऐसे ही पढ़ते चले जाएँगे, वो एक तरह से स्कैनिंग है। और जब हम लास्ट वर्ड पर जाते हैं किसी लाइन के, उसके बाद पहले वर्ड पर सेकंड लाइन के जाएँगे, तुरंत चले जाते हैं, उसमें निगाहें बहुत तेज़ी से काम करती हैं। तो वही एक तरह से वही फॉर्मेट हम स्कैनिंग में भी यूज़ करते हैं। स्कैनिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पूरी पिक्चर की ब्राइटनेस की इन्फॉर्मेशन जो है वो रीड की जा रही है एक तरह से, एक इलेक्ट्रॉन बीम की सहायता से इलेक्ट्रिकल रूप में और उसको कन्वर्ट किया जाता है। थर्ड पॉइंट है इम्पोर्टेंट जो है, स्कैनिंग के लिए जो इलेक्ट्रॉन बीम की हम बात कर रहे हैं उसको लाइन के आरंभ से अंत तक डिफ्लेक्ट किया जाता है। जो हमारी लाइन जिसको स्कैन किया जाना है पिक्चर की, पिक्सल्स की लाइन बनी हुई पूरा जो फ्रेम है वो पिक्चर पिक्सल्स का है, तो उसमें फ्रेम में लाइंस भी हैं, तो उस किसी भी लाइन के आरंभ से अंत तक जो है डिफ्लेक्ट किया जाएगा, उसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन।
और इसके साथ साथ बीम को जो है डाउनवर्ड पुल भी मिलता रहता है और उसको हम कहते हैं डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन। एक तरह से जो हमारी इलेक्ट्रॉन बीम है वो हॉरिजॉन्टली भी डिफ्लेक्ट की जाती है और वर्टिकली भी डिफ्लेक्ट की जाती है। ये कॉइल्स के हेल्प से किया जाता है, मैग्नेटिक कॉइल्स हैं, तो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन और वर्टिकल डिफ्लेक्शन दो पार्ट हैं। तो कुल मिलाकर जो हम ये कह सकते हैं कि फोर्थ पॉइंट है, स्कैनिंग प्रक्रिया में पिक्चर का प्रत्येक पिक्सल स्कैन किया जाता है। जब एक स्कैन समाप्त हो जाता है तो अगला स्कैन शुरू हो जाता है और यह सब इतनी तेज़ी गति से होता है जिससे ह्यूमन आइज़ की जो परसिस्टेंस ऑफ विजन प्रॉपर्टी है उसके कारण इमेज जो है कंटिन्यूस मूव होती प्रतीत होती है। अब क्वेश्चन ये है कि परसिस्टेंस ऑफ विजन प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? सिंपल है, जैसे हम कहीं <clears throat> जब हमारी आँखें जो है प्रकाश को देखती हैं तो होता क्या है, प्रकाश का जो सोर्स है उसे हटा लेने के बाद भी या उसे स्रोत को बंद कर लेने के बाद भी ये जो लाइट होती है वो हमारी आँखों के सामने कुछ समय तक रहती है, लगभग साठ मिली सेकेंड तक बनी रहती है। आँख की, आँखों का यह गुण जिसके कारण प्रकाश का जो स्रोत है, सोर्स है, हट जाने के बाद भी प्रकाश आँखों के सामने बना रहता है, उसी को परसिस्टेंस ऑफ विजन कहते हैं। बेसिकली हमारे पास सामने कोई पिक्चर आई, वो पिक्चर जो है हट गई तो लगभग साठ मिली सेकेंड तक हमें वो पिक्चर दिखाई देती रहेगी। तो यदि हमें चालीस मिली सेकेंड के बाद कोई दूसरी पिक्चर दिखा दे, दिखा दी जाए तो हमारे, हमें ऐसा लगेगा कि इस पिक्चर के साथ दूसरी पिक्चर कंटिन्यूस में चल रही है, मूवमेंट हो रहा है। तो बेसिकली इसी को परसिस्टेंस ऑफ विजन कहते हैं। इसी गुण के कारण हम जो है मूविंग सिनेमा, जो हम मूवी देखने जाते हैं वो देख पाते हैं, वरना होगा क्या, हमें उनकी पिक्चर दिखाई दे देंगी, अलग-अलग फ़ोटो दिखाई देंगे। तो बेसिकली एक फ़ोटो के बाद दूसरा फ़ोटो जो है जस्ट एकदम चालीस मिली सेकंड के बाद नॉर्मली इंडियन सिस्टम में आता है और हमें साठ मिली सेकंड तक एक फ़ोटो परसिस्ट करता है, रहता है। तो बेसिकली हमें एक फ़ोटो के बाद दूसरी फ़ोटो कंटिन्यूस दिखाई देती है। बेसिकली वो कंटिन्यूस है नहीं, अलग-अलग पिक्चर्स हैं, लेकिन वो हमें कंटिन्यूस पिक्चर रूप में दिखाई देती है, जिससे हमें वो मूवी के फॉर्म में समझ में आती है कि वीडियो है वो, ठीक है। तो सिनेमा में जो पिक्चर रील है वो फिक्स पिक्चर्स मतलब स्थिर चित्रों की फिल्म के रूप में होती है। जब ये जो स्थिर चित्र होते हैं बहुत तीव्रता से एक के बाद एक दिखाई देते हैं, स्क्रीन पर डाले जाते हैं, तो दोनों चित्रों के बीच का समय जो है साठ मिली सेकंड से सेकंड से काफ़ी कम रखा जाता है, जिससे हमें जो आँखों के सामने है वो पहली पिक्चर हटने से पहले ही दूसरी पिक्चर स्क्रीन पर आ जाती है, जिससे हमें डिसकंटिन्यूटी महसूस नहीं होती है और वो दोनों पिक्चर मिक्स हो जाती हैं और हमें कंटिन्यूस मूव चलती प्रतीत होती हैं। तो बेसिकली यही स्कैनिंग में भी हमने यूज कर रहे हैं कि एक जो है पिक्सल स्कैन किया, फिर दूसरा पिक्सल स्कैन किया, स्कैन समाप्त हुआ, दूसरा अगला स्कैन शुरू हो जाता है, उनके बीच का गैप काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से हमें वो जो है <clears throat> इमेज जो है कंटिन्यूस मूव होती प्रतीत होती है, ठीक है।
तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, नॉर्मल लाइफ में भी ये होता है। अब जो हम स्कैनिंग की बात कर रहे हैं वो प्रोसेस किस टाइप का है, इसमें स्कैनिंग जो है वो दिखाई गई है। तो इसमें हमारी एक तरह से ये पढ़ने जैसा ही है, जैसे हम कोई किसी पुस्तक के किसी पृष्ठ को पढ़ते हैं तो उसमें सबसे टॉप लेफ्ट से शुरू करते हैं, बाएँ ऊपरी बाएँ कोने से प्रारंभ करते हुए पहली लाइन पढ़ते हैं। इसको बेसिकली फॉरवर्ड स्कैन कहते हैं। स्कैनिंग की जो प्रक्रिया है उसमें उसमें लिखा है फॉरवर्ड हॉरिजॉन्टल स्कैन। ए से बी तक जा रहे हैं, पहली लाइन पढ़ रहे हैं, फिर लाइन टू पढ़ रहे हैं, सी से डी तक जा रहे हैं। और लेकिन लाइन टू में जाने से पहले हम पहली लाइन को देख रहे हैं तो उसको फॉरवर्ड हॉरिजॉन्टल स्कैन करें ए से बी तक पढ़ने को। फिर वापस बी से सी तक, मतलब पहली लाइन के ख़त्म होते ही दूसरी लाइन पर निगाहें बहुत तेज़ी से जाती हैं। पहली लाइन समाप्त होते ही निगाहें तेज़ी से सेकंड लाइन की स्टार्टिंग पर बी से जो है सी पर पहुँच जाती हैं। और स्कैनिंग की प्रक्रिया में इस चीज़ को हॉरिजॉन्टल रिट्रेस या फ्लाई बैक कहा जाता है। मतलब वापस हम उसी पॉइंट पर आ रहे हैं जहाँ से ए से शुरू किए थे, लेकिन उसके जस्ट नीचे, तो थोड़ा वो डाउनवर्ड पुल भी इसमें मिलता है। इसमें लिखा है note that is slow vertically downward movement is also going on during every forward scan. पहले फॉरवर्ड स्कैन से दूसरे फॉरवर्ड स्कैन में जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक, एक हमें हर एक फॉरवर्ड स्कैन में एक जो है वर्टिकल डाउन डाउनवर्ड मूवमेंट भी मिल रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि हॉरिजॉन्टल रिट्रेस के समय हमें कुछ नहीं दिखाई देना चाहिए, मतलब ब्लैंक दिखाई देना चाहिए, क्योंकि हम उसमें कुछ नहीं देख रहे हैं, निगाहें बहुत तेज़ी से बी से सी पर पहुंच रही हैं, तो इसीलिए हमें इसमें ब्लैंकिंग मतलब ब्लैंक भी दिखाई देना चाहिए, मतलब उसमें कुछ सिग्नल हमें मिलना नहीं चाहिए। तो उसी के लिए हम आगे बात करेंगे ब्लैंकिंग सिग्नल या ब्लैंकिंग पल्स के बारे में। लेकिन फ़िलहाल में ब्रीफ में ये है कि हमारे पास जो स्कैनिंग प्रोसेस है वो लाइन बाय लाइन हो रहा है, और उसमें यदि हम किसी लाइन को पढ़ रहे हैं, बेसिकली लाइन को स्कैन कर रहे हैं तो फॉरवर्ड हॉरिजॉन्टल स्कैन है, और वापस यदि जा रहे हैं पहली लाइन से दूसरी लाइन में, पहली लाइन के अंत से दूसरी लाइन के स्टार्टिंग में, तो वो हॉरिजॉन्टल रिट्रेस है। और ऐसे ही जब हम पूरा फ्रेम ख़त्म कर लेंगे, लास्ट में ई पर पहुंच जाएंगे, ई से यदि वापस ए पर आना है नेक्स्ट फर्स्ट लाइन पर, लास्ट लाइन से फर्स्ट लाइन, नेक्स्ट पेज के फर्स्ट लाइन पर आना है, तो उसको वर्टिकल रिट्रेस कहेंगे। After scanning last line, last line scan के बाद फर्स्ट लाइन में जाना है नेक्स्ट पेज की, तो उसको कहेंगे वर्टिकल रिट्रेस। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर पाँच की। इसमें बेसिकली हम कैमरा ट्यूब के बारे में बात करेंगे ब्रीफ में। What is camera, कैमरे का काम क्या है? बेसिकली कैमरे का काम हमारी ऑप्टिकल इमेज को इलेक्ट्रिकल इमेज में कन्वर्ट करने का होता है। तो कैमरा बेसिकली उसमें है क्या, फोटो सेंसिटिव मटेरियल्स के बारे में पहले बात करते हैं।
तो फोटो सेंसिटिव मटेरियल बेसिकली क्या है, जिस पर जो लाइट पड़ेगी वो उसको इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करेगा, एक तरह से इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस करेगा, बेसिकली करंट प्रोड्यूस करेगा, या कह लीजिए फोटो सेंसिटिव का मतलब जो लाइट के प्रति सेंसिटिव हो, ठीक है, लाइट को सेंस करे, फोटो सेंसिटिव मटेरियल है। फोटो सेंसिटिव मटेरियल से एक टारगेट प्लेट बनी हुई होती है। फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी हुई टारगेट प्लेट की सरफेस पर जब होता क्या है, हमारा जो फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी हुई टारगेट प्लेट है उसकी सरफेस पर होता क्या है, large number of elementary area से बनी एक मोजाइक होती है। बेसिकली एक प्रकाश संवेदनशील पदार्थ है फोटो सेंसिटिव टारगेट। तो फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी हुई टारगेट प्लेट जो है वो ही फोटो सेंसिटिव टारगेट है। तो उस प्लेट की सरफेस पर हमारे पास large number of elementary area से जो बनी हुई एक जो है मोजाइक होती है, बेसिकली एक जालीदार जो है, जालीदार नुमा जो है स्ट्रक्चर है, और <clears throat> ये जो मोजाइक बनी होती है इस पर जब सीन को फोकस किया जाता है तो सीन की लाइट सेंसिटिव इमेज इस टारगेट प्लेट पर बन जाती है। तो बेसिकली हमारे पास जो है कैमरा की बात कर रहे हैं, जिससे हम फोटो हम बेसिकली ट्रांसमिट करेंगे खींचकर, ठीक है, जहाँ पर ट्रांसमीटर पर फोटो शूट किया जाएगा। तो कैमरा पिकअप ट्यूब की बात हम बात कर रहे हैं, तो उसमें फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी टारगेट प्लेट होती है, उसकी सरफेस पर मोज़ेक होती है। मोज़ेक बेसिकली जो है जलनुमा आकार की होती है, ये छोटे छोटे large number of elementary area होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे एरिया द्वारा बनी एक मोज़ेक जलनुमा आकार की होती है, और ये सरफेस जो है फोटो सेंसिटिव है, अतः प्रत्येक एलिमेंट जो है एलिमेंट्री एरिया की इलेक्ट्रिकल स्टेट किसी पर्टिकुलर मोमेंट पर उस पर पड़ने वाले प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर करती है। मतलब बेसिकली क्या है, जो हमारा छोटे छोटे वो एलिमेंट्री एरियाज हैं उस पर किस प्रकार से प्रकाश पड़ रहा है उसकी तीव्रता पर जो है निर्भर करके उस पर्टिकुलर मोमेंट पर कितना प्रकाश पड़ रहा है, कितने प्रकाश की, की तीव्रता है, उसके आधार पर उस एलिमेंट्री एरिया की इलेक्ट्रिकल स्टेट डिसाइड होती है। मतलब उसमें बेसिकली करंट डिसाइड होती है, ठीक है। तो फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी टारगेट प्लेट की सरफेस पर large number of elementary areas हैं, उन पर प्रकाश पड़ेगा, उसके हिसाब से उसकी इलेक्ट्रिकल स्टेट डिसाइड होगी। तो जब जो टारगेट है उस पर हमने क्या किया, बेसिकली सीन को फोकस किया, मतलब लाइट हमारी आई है, ठीक है। तो इस पर सीन को फोकस किया जाता है, तो जो हमारी इमेज आई है उस, उसको फोकस किया जा रहा है, इस पर सीन को फोकस किया जाता है, तो सीन की लाइट सेंसिटिव इमेज, सीन की जो हमारी पिक्चर थी उसकी लाइट सेंसिटिव इमेज इस टारगेट प्लेट पर बन जाती है। बेसिकली वो जो सीन है उसका इलेक्ट्रिकल पैटर्न हमारा बन जाता है। तो हम बात ये कर रहे हैं कि जो हमारी सीन है इसको जो है हमने टारगेट प्लेट पर फोकस किया है, उस सीन की लाइट सेंसिटिव इमेज या पैटर्न टारगेट प्लेट पर बन जाता है। तो इस प्रकार सीन का जो इलेक्ट्रिकल पैटर्न बन गया है, अब इस पैटर्न को क्या करेंगे, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में इलेक्ट्रिकल सिग्नल का रूप दिया जाना है और ये काम करती है हमारे स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन बीम। तो बेसिकली जो इलेक्ट्रिकल पैटर्न है उसको स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन बीम के द्वारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। उसको एक हम एक डायग्राम से यहाँ समझ सकते हैं। ये डायग्राम बेसिकली क्या है, ये कैमरा ट्यूब के बेसिक्स हैं, ये राहुल भारद्वाज जी की बुक से लिया गया है। इसमें यही पॉइंट हम बता रहे हैं कि जो हमारा large number of elementary area से बनी मोजाइक प्लेट जो है बेसिकली हमारी फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनी हुई प्लेट है। ये फोटो सेंसिटिव टारगेट है हमारा और ये टारगेट में इधर डॉटेड लाइन में दिखाई गई है। तो जो सीन है वो हमने एक लेंस के थ्रू जो है इमेज फोकस किया है, फोटो सेंसिटिव टारगेट पर फोकस किया सीन को। और इधर इलेक्ट्रॉन बीम जिस, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल पैटर्न का इलेक्ट्रिकल सिग्नल कन्वर्ट किया जाना है, जो इलेक्ट्रिकल पैटर्न बन गया है सीन को फोकस करने से, उस पैटर्न को इलेक्ट्रिकल सिग्नल का रूप दिया जाना है, उसका काम करेगी स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन बीम। तो इलेक्ट्रॉन गन से वो स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन बीम जो है फोटोसेंसिटिव टारगेट पर पहुंचाई जा रही है प्लेट पर। इसके बारे में डिटेल में नेक्स्ट चैप्टर्स में डिटेल में देखेंगे, पॉइंट बाय पॉइंट हम अभी महत्वपूर्ण बिंदु की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फिफ्थ के बाद हमारा सिक्स्थ पॉइंट, बेसिकली इसमें हम कंपोजिट वीडियो सिग्नल के बारे में बात करेंगे ब्रीफ में। तो इसमें होता क्या है, हमारे पास हमने भी बात की थी कि दो तरह का डिफ्लेक्शन है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। उसके लिए हमने दो कॉइल यूज किए हैं, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन कॉइल और वर्टिकल डिफ्लेक्शन कॉइल। इस जो हमारी इलेक्ट्रॉन बीम है उसको पिक्सल बाय पिक्सल हॉरिजॉन्टली तथा साथ साथ वर्टिकली डिफ्लेक्ट करने के लिए जो है हम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिफ्लेक्शन कॉइल का यूज करते हैं। इसमें बेसिकली हो क्या रहा है, पूरी प्लेट को पिक्सल बाय पिक्सल कवर करने के लिए हमें हॉरिजॉन्टली भी डिफ्लेक्ट करना है और वर्टिकली भी डिफ्लेक्ट करना है इलेक्ट्रॉन बीम को। तो इलेक्ट्रॉन बीम को हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली डिफ्लेक्ट करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम को pixel by pixel deflect cover करने के लिए बेसिकली डिफ्लेक्ट करेंगे, तो उसके लिए डिफ्लेक्शन कॉइल का यूज करना होगा। तो बीम जो है डिफ्लेक्ट होगी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिफ्लेक्शन कॉइल्स के द्वारा इलेक्ट्रॉन बीम को डिफ्लेक्ट करेंगे ताकि वो पिक्सल बाय पिक्सल पूरी प्लेट को कवर कर सके। प्लेट को पिक्सल पिक्सल कवर करने के लिए हॉरिजॉन्टल वर्टिकल डिफ्लेक्शन कॉइल का यूज किया जाता है। इस प्रकार हमारी बेसिकली जो सारे पिक्सल कवर हो गए हैं तो हम उसको वीडियो इन्फॉर्मेशन कहते हैं। इस प्रकार जो प्राप्त हमारी वीडियो इन्फॉर्मेशन है उसको V S B vestigial side band modulation के द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। बेसिकली इसमें बात इंपॉर्टेंट ये भी है कि हमें पिक्चर ट्यूब की जो बीम है उसकी स्कैनिंग ट्रांसमीटर के सिंक्रोनिज्म में भी होनी चाहिए। मतलब जो हमारा फाइनल आउटपुट पर जो हमारी पिक्चर बनेगी वो पिक्चर ट्यूब पर बनेगी, रिसीवर पर जो हमारे पास एक पिक्चर ट्यूब भी होगा, जो हमारे फाइनली हमारे घर में होती है वो पिक्चर ट्यूब है एक तरह से। तो उस पिक्चर ट्यूब की जो बीम की स्कैनिंग होगी वो ट्रांसमीटर के सिंक्रोनिज्म में होनी चाहिए। मतलब बेसिकली रिसीवर और ट्रांसमीटर के सिंक्रोनिज्म के लिए। और अभी हमने बात की थी कि रिट्रेस जो हमारा ब्लैंक होना चाहिए, मतलब हम लास्ट लाइन, हम लाइन के लास्ट से दूसरी लाइन के स्टार्टिंग में जा रहे हैं तो हमारा वहाँ पर कुछ भी नहीं पढ़ा जाना चाहिए क्योंकि हमारा कुछ पढ़ना नहीं है। तो बेसिकली वहाँ पर हमारी निगाहें बहुत तेज़ी से जानी चाहिए। तो उसी को हम कह रहे हैं कि रिट्रेस जो है ब्लैंक होना चाहिए, छिपा होना चाहिए। तो उसके लिए भी हमारे पास ब्लैंकिंग सिग्नल होना चाहिए। तो बेसिकली हमारे वीडियो इन्फॉर्मेशन भी जानी है, सिंक्रोनाइजिंग पल्स भी जानी है, जिससे कि रिसीवर और ट्रांसमीटर की स्कैनिंग जो है सिंक्रोनाइज सिंक्रोनिज्म में हो, मतलब समान क्रम में हो। दूसरा, उसमें ब्लैंकिंग सिग्नल में जाना है ताकि हमारा ट्रेस ब्लैंक हो। तो तीन चीज़ें हमारी जानी है, वी एस बी मॉड्यूलेशन के द्वारा उसको ट्रांसमिट किया जाता है। और इस तीनों कंबाइंड इन्फॉर्मेशन को कहते हैं कंपोजिट वीडियो सिग्नल। एक तो वीडियो इन्फॉर्मेशन है जो मेन इन्फॉर्मेशन है, और सिंक्रोनाइजिंग पल्स है जिससे कि ट्रांसमीटर और रिसीवर की जो स्कैनिंग है वो ट्रांसमीटर और रिसीवर एंड पर जो स्कैनिंग हो रही है बेसिकली पिक्चर ट्यूब में और कैमरा ट्यूब में जो स्कैनिंग हो रही है वो सिंक्रोनिज्म में हो, समान क्रम में हो, और ब्लैंकिंग ताकि हमारे ट्रेस ब्लैंक हो। उस उन तीनों सिग्नल को मिला के कहते हैं कंपोजिट वीडियो सिग्नल। इनको ट्रांसमिट किया जाता है वी एस बी मॉड्यूलेशन द्वारा, इसको ट्रांसमिट किया जाता है vestigial side band modulation. Basically ये एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ही है, इसमें जो है बैंडविड्थ जो है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन मतलब basically double side band modulation से कुछ कम लगती है। तो इसको हम बेसिकली वीडियो इन्फॉर्मेशन को सेंड करने के लिए यूज़ करते हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग वाले सब्जेक्ट में आपने वी एस बी मॉड्यूलेशन के बारे में पढ़ा होगा, उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। सेवन्थ पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ऑडियो सिग्नल को कैसे भेजेंगे। वीडियो सिग्नल तो हमने समझ लिया कि वीडियो सिग्नल बना कैसे, ठीक है, पिक्सल बाय पिक्सल हमने स्कैन किया और उसको वीडियो इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट किया, प्लस सिंक्रोनाइजिंग और ब्लैंकिंग पल्स उसमें ऐड की और उसको हमने कंपोजिट वीडियो सिग्नल को वी एस बी मॉड्यूलेशन द्वारा ट्रांसमिट कर दिया। ऑडियो सिग्नल बेसिक सिग्नल है, हमारा साउंड सिग्नल है, उसको इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट किया है माइक के द्वारा, तो ऑडियो सिग्नल कन्वर्ट हो गया है। Audio signal basically F M modulation द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है, और ये सब हम बेसिक में स्टार्टिंग में भी पढ़ चुके हैं।
कि एफएम मॉड्यूलेशन क्या होता है, वीएसबी मॉड्यूलेशन क्या होता है। ये हम पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। ऑडियो सिग्नल को एफएम मॉड्यूलेशन द्वारा डिफरेंट कैरियर पर, बेसिकली डिफरेंट कैरियर पर ट्रांसमिट किया जाता है। बेसिकली मॉड्यूलेशन क्या है, कैरियर का जो एम्पलीट्यूड है या फेज है या फ्रीक्वेंसी है वो मैसेज सिग्नल के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। तो या ये कह लीजिए कि कैरियर मॉड्यूलेशन बेसिकली हो रहा है, तो डिफरेंट कैरियर का हम इसमें यूज करेंगे एफएम मॉड्यूलेशन करने के लिए। तो डिफरेंट कैरियर के एफएम मॉड्यूलेशन के द्वारा ऑडियो सिग्नल को ट्रांसमिट किया जाता है। तो ऑडियो सिग्नल को एफएम मॉड्यूलेट करके भेजा जाता है, इसके लिए एक अलग कैरियर पर मॉड्यूलेशन किया जाता है। फिर फाइनली क्या होगा, ऑडियो और वीडियो सिग्नल को कंबाइन करके एंटीना द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। तो उससे पहले हम थोड़ा सा एक बार वीडियो सिग्नल के बारे में देखेंगे, थोड़ा सा बेसिक कि बेसिकली सिंक्रोनाइजिंग पल्स और ब्लैंकिंग पल्स को कैसे उसमें ऐड किया जा रहा है। वीडियो सिग्नल एक तरह बेसिकली हमारी जो है इमेज की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन का ही स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन रिप्रेजेंट करती है। जो हमारी time varying electrical signal voltage है, जो हमारी टीवी कैमरा ट्यूब सर्किट से प्राप्त जो time varying electrical signal voltage है, जो कि इमेज की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन का स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन प्रेजेंट करती है, वीडियो सिग्नल या पिक्चर सिग्नल कहलाता है। कैमरा सिग्नल या picture signal for one horizontal line हमने दिखाया गया है, इसमें एम्पलीट्यूड वर्सेस टाइम है और ये पिक्चर या वीडियो सिग्नल है। बेसिकली ये time varying electrical signal voltage image की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन को ही रिप्रेजेंट कर रही है, ये स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन रिप्रेजेंट करती है, <clears throat> तो इसको हम वीडियो सिग्नल कहते हैं। तो ये बेसिकली इसमें है क्या कि डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पर जो प्रकाश की तीव्रता है उसके समानुपाती ही इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो हमारा वीडियो सिग्नल कहलाता है। इसमें blanking signal after the horizontal line, मतलब बेसिकली पहला फॉरवर्ड स्कैन के बाद हमें रिट्रेस करना है, फ्लाई बैक करना है, वहाँ पर हमारा कोई सिग्नल नहीं होना चाहिए, उसके लिए ब्लैंकिंग सिग्नल हमने सेंड किया है। तो ये हमारा ब्लैंकिंग सिग्नल, ब्लैंकिंग पल्स एक ऐड हो गई है। उसके बाद जो है हम इसमें सिंक्रोनाइजिंग पल्स भी ऐड करेंगे, formation of composite video signal for one line. एक लाइन के लिए हमारा कैसे कंपोजिट वीडियो सिग्नल बनेगा, तो वीडियो सिग्नल है प्लस उसमें ब्लैंकिंग सिग्नल है और उसके ऊपर टॉप पर हमने सिंक्रोनाइजिंग पल्स ऐड किया है। तो बेसिकली जो विड्थ बन गई है टोटल वो ब्लैंकिंग में हमारी सिंक्रोनाइजिंग भी ऐड हो गई है। तो जो ऐड होता है टॉप पर ऐड होता है, introduction of synchronizing on top of blanking pulse. Transmission की हम बात करें तो जो हमने वर्ड्स में लिखा था उसको पिक्चर में दिखाया गया है यहाँ पर। Video signal from camera plus blanking signal plus synchronizing signal को कंपोजिट वीडियो सिग्नल कहते हैं। उसको वीएसबी मॉड्यूलेशन द्वारा कंबाइनिंग नेटवर्क में भेजते हैं और इधर माइक्रोफोन से जो हमारा साउंड सिग्नल आता है उसको बेसिकली ऑडियो सिग्नल है, उसको फ्रीक्वेंसी मॉडुलेट करके कंबाइनिंग नेटवर्क में भेजते हैं। इन दोनों को कंबाइन करके ट्रांसमिटिंग एंटीना के द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। बेसिक कॉन्सेप्ट है ये of transmission of a television signal. तो बेसिकली वही हम बात कर रहे हैं कि ऑडियो प्लस वीडियो जो सिग्नल है हमारा वो एंटीना के द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। फाइनली हम रिसीवर पर आते हैं। रिसीवर पर क्या होगा, सिग्नल हमारा एंटीना पर प्राप्त हो जाएगा, रिसीविंग एंटीना पर, उसको एम्पलीफाई किया जाएगा क्योंकि उसका एम्पलीट्यूड कम हो चुका होता है मीडियम ट्रेवल करने के कारण। तो बेसिकली जो हमारा आउटपुट पर, एंटीना के आउटपुट पर आएगा वीडियो सिग्नल, वो इलेक्ट हमारे पिक्चर ट्यूब में पहुंचेगा। उसकी पिक्चर ट्यूब में बात कर रहे हैं तो वीडियो सिग्नल जो है इलेक्ट्रॉन बीम की इंटेंसिटी का मॉड्यूलेशन करता है। फाइनली हम रिसीवर पर हम बात कर रहे हैं कि जो रिसीवर पर एंटीना द्वारा टीवी सिग्नल को रिसीव किया जाएगा, फिर एम्पलीफाई किया जाएगा और वीडियो सिग्नल जो रहेगा वहाँ पर वो इलेक्ट्रॉन बीम की इंटेंसिटी को मॉड्यूलेट करता है। और इस इलेक्ट्रॉन की फाइनली हम डायग्राम में भी इसको समझ सकते हैं। तो पहले पॉइंट वाइज देखते हैं कि इस इलेक्ट्रॉन बीम की स्कैनिंग जो है pixel by pixel phosphor screen पर कराई जाती है ट्रांसमीटर के सिंक्रोनिज्म में, मतलब जहाँ पर भी सिंक्रोनाइजेशन ज़रूरी है ट्रांसमीटर के स्कैनिंग के साथ। बस फाइनली यहाँ पर भी हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा वीडियो सिग्नल है उसकी वीडियो सिग्नल जो क्या कर रहा है वो इलेक्ट्रॉन बीम की इंटेंसिटी का मॉड्यूलेशन कर रहा है। मतलब इलेक्ट्रॉन बीम जो हमारे पिक्चर ट्यूब पर आएगी उसकी इंटेंसिटी रिसीवर पर प्राप्त जो वीडियो सिग्नल है उसके अकॉर्डिंग मॉडुलेट होगी, मतलब चेंज होगी। तो video signal basically electron beam की इंटेंसिटी का मॉड्यूलेशन करता है और इस इलेक्ट्रॉन बीम की स्कैनिंग जो है ट्रांसमीटर के सिंक्रोनिज्म में होनी चाहिए, पिक्सल बाय पिक्सल, तो फॉस्फर स्क्रीन पर कराई जाती है। इस प्रकार फॉस्फर स्क्रीन पर जो हमारा ओरिजिनल सीन जो कि ट्रांसमिट किया गया था वो प्राप्त हो जाता है। तो ये हमारा पिक्चर प्राप्त हो गई है। और साउंड सिग्नल की हम बात करें तो एफ एम डी मॉड्यूलेशन के द्वारा हमारी ओरिजिनल साउंड मिल जाती है। इस प्रकार फॉस्फर स्क्रीन पर ओरिजिनल सिग्नल प्राप्त हो जाते हैं और साथ में साउंड सिग्नल को भी डीमॉड्यूलेट करके ओरिजिनल साउंड प्राप्त हो जाती है, प्राप्त किया जाता है। तो रिसीवर की जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो देख सकते हैं। टीवी रिसेप्शन का सिद्धांत है। रिसीविंग एंटीना से हमने वीडियो रिसीव की और उसको ट्यूनिंग के द्वारा हमने पर्टिकुलर उसी फ्रीक्वेंसी पर ट्यून करेंगे जो हमें चाहिए। तो ट्यूनिंग एंड वीडियो डिटेक्शन है, उसको पिक्चर ट्यूब पर भेजा हमने तो हमारी वीडियो पिक्चर इन्फॉर्मेशन मिल गई है और इधर साउंड डिटेक्शन के थ्रू हमने लाउड स्पीकर भेजा तो हमारी साउंड मिल गई है। ये हमने बहुत ही ब्रीफ में बताया है। इन सभी टॉपिक के बारे में डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर्स में बताया जाएगा। तो बेसिकली आज हमने इसमें introduction to television communication A part में हमने बेसिक पॉइंट्स देखे हैं, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखे हैं। एक तो स्कैनिंग प्रोसेस होता है ट्रांसमिटिंग एंड पर और रिसीविंग एंड पर, दोनों में सिंक्रोनाइज होना चाहिए। वो बेसिकली वो इलेक्ट्रिकल रूप में हमारा कन्वर्ट कर रहा है सिग्नल को, हमारा जो इमेज है। और स्कैनिंग कैसे होती है वो देखा हमने, और फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बने टारगेट प्लेट पर कैसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल बनता है, बेसिकली इमेज का सीन का इलेक्ट्रिकल पैटर्न और स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन बीम द्वारा उसका इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्जन होता है। और फाइनली कंपोजिट वीडियो सिग्नल क्या होता है, उसको ट्रांसमिट करने के लिए वीएसबी मॉड्यूलेशन का यूज़ किया जाता है, ऑडियो सिग्नल के लिए एफएम मॉड्यूलेशन का यूज़ किया जाता है। सिंक्रोनाइजिंग पल्स और ब्लैंकिंग पल्स की पोजीशन क्या होती है वीडियो सिग्नल के रेस्पेक्ट में, और रिसीवर पर हमने किस तरह से उसको पिक्चर ट्यूब पर पिक्चर और साउंड सिग्नल लाउडस्पीकर पर कैसे रिसीव किया जाता है, मतलब उसका बेसिकली ओरिजिनल सीन का रिप्रोडक्शन और ओरिजिनल साउंड का रिप्रोडक्शन किया जाता है। इसको ब्रीफ में हमने देखा। डिटेल के लिए अगले लेक्चर्स देखें, उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। Thank you.